नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आरके और आप देख रहे हैं RKTRADING। तारीख है 22 अक्टूबर 2020 और यहां पे 23 अक्टूबर 2020 के लिए छः स्टॉक्स इंट्राडे के लिए सेलेक्ट कर लिया है दोस्तों। उसके इंट्राडे लेवल बताने से पहले डिस्क्लेमर ध्यान से सुने, कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं है। ट्रेड करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह मशवरा जरूर कर लें, आपके लाभ और नुकसान की जिम्मेदारी चैनल की नहीं होगी। तो दोस्तों सबसे पहला स्टॉक जो सेलेक्ट किया है 23 अक्टूबर 2020 फ्राइडे के लिए, उस स्टॉक्स का नाम है हिंडाल्को का। देखिए बहुत ही छोटा सा स्टॉक्स है, मेटल सेक्टर का स्टॉक्स है। हिंडाल्को बिल्कुल एक ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पे चला जा रहा है, इसके वजह से इसका सिलेक्शन है कि अगर इसी ट्रेंड लाइन से ये बाउंस करता है तो एक मस्त प्रॉफिट बन सकता है बाय साइड में। हम देखेंगे हिंडाल्को अगर 186 के ऊपर निकलेगा तो बाय करेंगे, बाय अबव 186, 186 के ऊपर बाय करेंगे और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 184 का, एक सौ चौरासी रुपये का। और टारगेट इस कंडीशन में होगा 188 का, 188, सेकेंड टारगेट 190, 190 और थर्ड टारगेट होगा 192, एक सौ बिरानवे रुपये का। सेल की बात करते हैं, अगर ये नीचे के लेवल एक सौ बिरासी रुपये पचास पैसे को ब्रेक करेगा तो सेल करेंगे, सेल बिलो 182.50 पैसे और स्टॉप लॉस लगा लेंगे उस कंडीशन में 184.50 पैसे, एक सौ चौरासी पचास का। पहला टारगेट होगा एक सौ अस्सी रुपये पचास पैसा, 180.50, सेकंड 178.50 पैसे, एक सौ अठहत्तर पचास का और थर्ड टारगेट 176.50 पैसे, एक सौ छिहत्तर रुपये पचास पैसे का। शुरू के 5 मिनट ट्रेड को अवॉइड करके चलना है, उसके बाद ही अगर स्टॉक बाइंग या सेलिंग को एग्जीक्यूट करे तभी ट्रेड करें। तो ये पहला स्टॉक था हिंडाल्को का। अब बढ़ता हूँ दूसरा स्टॉक्स की तरफ में दोस्तों, और दूसरा स्टॉक्स का नाम है बजाज फाइनेंस। आप देखिए बजाज फाइनेंस का ये जो स्टॉक है ये बिल्कुल हिंडाल्को के जैसा ही बिहेव कर रहा है, लेकिन हिंडाल्को नीचे से उसका ट्रेंड लाइन का सपोर्ट था, इसको ऊपर से ट्रेंड लाइन का रजिस्टेंस है बजाज फाइनेंस को। तो ये बजाज फाइनेंस का है, अगर डेली का टाइम फ्रेम है, अगर बिल्कुल पास में क्लोज किया, अगर ब्रेकआउट मिलता है तो ऊपर की साइड में भागेगा। तो बजाज फाइनेंस 3370 को ब्रेक करेगा तो बाय करेंगे, बाय अबव 3370 और स्टॉप लॉस लगा लेंगे इस कंडीशन में 3350 यानी 3350 का। पहला टारगेट होगा 3390, 3390, दूसरा टारगेट होगा 3410, 3410 और तीसरा टारगेट होगा 3430, 3430 रुपए का। सेल साइड की बात करते हैं, अगर हिंडाल्को नीचे के सॉरी बजाज फाइनेंस अगर नीचे के लेवल को ब्रेक कर देगा 3290 को तो सेल करेंगे, सेल बिलो 3290 और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 3310 का, यानी कि 3310 रुपए का। पहला टारगेट होगा इस कंडीशन में 3270, 3270, दूसरा टारगेट 3250, 3250 और तीसरा टारगेट होगा 3230, 3230 रुपए का। दोस्तों फर्स्ट टारगेट के पास भी अगर स्टॉक आता है तो जरूर 50 टू 70% क्वांटिटी बुक कीजिए, बाकी का स्टॉप लॉस टेल कर सकते हैं। तो ये दूसरा स्टॉक है। बढ़ता हूँ तीसरा स्टॉक्स की तरफ में दोस्तों, और तीसरा स्टॉक्स का नाम है टाइटन का। देखिए टाइटन का ये स्टॉक बिल्कुल जैसे हिन ये था आपका हिंडाल्को, ये नीचे से इसको सपोर्ट लेते हुए नीचे आ रहा है डाउन ट्रेंड में ही, लेकिन उसको सपोर्ट है। तो इसी सपोर्ट से अगर ये यहाँ से रेजिस्टेंस जोन को अगर ये ब्रेक करता है तो एक बाउंस करेगा बहुत बढ़िया से टाइटन, और या फिर नीचे अगर ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देगा तो गिर जाएगा। तो बाय करेंगे टाइटन को कल, अगर ये 1232 को ब्रेक करेगा तब बाय 1232 और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 1225, 1225 का पहला टारगेट होगा 1239, 1239, दूसरा टारगेट 1246, 1246 और तीसरा टारगेट 1253, 1253 का। सेल साइड की बात करते हैं, अगर टाइटन नीचे के लेवल 1219 को ब्रेक करेगा तो सेल करेंगे, सेल बिलो 1219 और स्टॉप लॉस होगा 1226, 1226 का। पहला टारगेट होगा टाइटन में सेल साइड में 1212 का, यानी 1212। सेकेंड टारगेट होगा 1205, 1205 और थर्ड टारगेट 1198 यानी एक हज़ार एक सौ अंठानवे रुपये का। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड कभी ना करें और लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर करिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो ये तीसरा स्टॉक था टाइटन। बढ़ता हूँ चौथा स्टॉक्स की तरफ में और उसका नाम है आपके सामने में भारती एयरटेल। कंटिन्यू भारती एयरटेल को मैं छोड़ नहीं रहा हूँ, बिल्कुल इसको कंटिन्यू दे रहा हूँ और आप देख भी रहे हैं भारती एयरटेल कंटिन्यू प्रॉफिट बना के दे रहा है। जब तक दे रहा है प्रॉफिट बना के सेलेक्ट रहेगा, बिल्कुल डेली के टाइम फ्रेम पे ब्रेकआउट की फिर से तैयारी कर रहा है। तो बाय करेंगे भारती एयरटेल, अगर ये 434 को अप साइड में ब्रेक करेगा तब बाय 434 और स्टॉप लॉस 431, 431 का। पहला टारगेट होगा 437, 437, दूसरा टारगेट 440, 440 और तीसरा टारगेट 443, 443 रुपए का। सेल साइड की बात करते हैं, अगर ये नीचे के लेवल को दोस्तों ब्रेक करता है 426 को यानी 426 को तो सेल करेंगे और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 429, 429 रुपए का। पहला टारगेट होगा इस कंडीशन में 423, 423, दूसरा टारगेट होगा 420, 420 और तीसरा टारगेट 417, 417 रुपए का। तो ये चौथा स्टॉक्स था भारती एयरटेल। बढ़ूंगा पांचवा स्टॉक्स की तरफ में और पांचवा स्टॉक्स का जो नाम है वो आपके सामने में है इंडसइंड बैंक। जबरदस्त, देखिए 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे इंडसइंड बैंक ट्रायंगल पैटर्न में फंसा हुआ है, इसके पास अब जगह बहुत ही कम हो गया है इंडसइंड बैंक में। देखना बहुत ही छोटा स्पेस हो गया, पहले बड़ा स्पेस था, बड़े स्पेस में ट्रेड कर रहा था, अब छोटे स्पेस में ट्रेड कर रहा है। तो ब्रेकआउट फास्ट करेगा, बाय करेंगे इंडसइंड बैंक। अगर ऊपर के साइड 613 को ब्रेक करेगा तब बाय अप 613 और स्टॉप लॉस 608, 608 रुपये का। पहला टारगेट होगा 618, 618, दूसरा टारगेट 623, 623 और तीसरा टारगेट 628, 628 रुपये का। अगर ये नीचे के ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है, नीचे सेल साइड करेंगे 604, 604 के नीचे सेल और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 609, 609 रुपये का। पहला टारगेट होगा 599, 599, दूसरा टारगेट होगा 590, पाँच सौ पंचानवे और तीसरा टारगेट होगा 591 पाँच सौ इक्यानवे रुपये का। तो ये पांचवा स्टॉक था दोस्तों। और याद रखिए प्रॉफिट बुकिंग पे ध्यान देना है, क्योंकि जो लोग प्रॉफिट बुक नहीं करेंगे लास्ट में उनको लॉस बुक करना पड़ेगा। तो बढ़ता हूँ छठा और अंतिम स्टॉक्स की तरफ, और उसका नाम है आपके सामने में टाटा मोटर्स का। देखिए छोटा सा स्टॉक डेली के टाइम फ्रेम पे टाटा मोटर्स एक रेंज में फंसा हुआ है। अभी दिवाली में देखिए टाटा मोटर्स की कितनी बिक्री होती है पता नहीं, लेकिन इस रेंज के अगर बिल्कुल इस पॉइंट को ब्रेक करे तो एक मूवमेंट बनेगा। तो बाय करेंगे टाटा मोटर्स को 135 के ऊपर, एक सौ पैंतीस रुपये के ऊपर बाय करना है। स्टॉप लॉस 133 का लगाएंगे, 133 का। टारगेट पहला 137, दूसरा टारगेट 139, एक सौ उनचालीस और तीसरा टारगेट 141, एक सौ इकतालीस रुपये का। सेल साइड की बात करते हैं, अगर ये नीचे के लेवल को ब्रेक कर देता है दोस्तों 132 को तो सेल करेंगे। 132 के नीचे सेल और स्टॉप लॉस लगा लेंगे इस कंडीशन में 134, एक सौ चौंतीस रुपये का। पहला टारगेट होगा 130, 130, दूसरा टारगेट 128, 128 और तीसरा टारगेट 126, 126 रुपये का। तो दोस्तों ये टोटल 6 स्टॉक्स है 23 अक्टूबर 2020 के लिए, फ्राइडे के लिए, शुक्रवार के लिए। वीडियो एनालिसिस पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिए, फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।